अब हम आपको बताएंगे डेसिकीटर का स्टेंडर ओपरेटिंग प्रोसीजर डेसिकीटर एक तरीकी का मौस्टर कंट्रोल सिस्टम होता है जिसमें हम किसी भी सेंपल या माटेरियल को रखते हैं दो परपस के लिए पहला किसी भी सेंपल को ड्राइ करने के लिए अगर उसमें बहुती ट्रेस अमाउंट में मौस्टर प्रेजन्ट हो और दुसरा अगर कोई सेंपल अल्रेडी ड्राइड है तो उसको फर्दर मौस्टर रिएज़र करने से प्रिवेंट करने के लिए अब हम आपको बताते हैं desiccator के parts के बारे में desiccator एक तरीके का airtight पेजल होता है यह desiccator का lead है, यह grease rim है और नीचे desiccator का chamber है अब हम आपको desiccator के अंदर के parts के बारे में बताएंगे इसके लिए हम lead को remove करके एक side रख देंगे अब देख सकते हैं desiccator के अंदर एक perforated disc दिख रहा है इस perforated disc में ही हम अपने sample को रखते हैं अब यह grease rim है, यहाँ पे हमने greasing करते हैं अब हम perforated disc को निकाल के एक side रख देंगे perforated disc निकालने के बाद आप देखेंगे एक section है जहाँ पे हम अपने desiccator को रखते हैं desiccator मतलब की drying agent जो की chamber में present moisture और sample में present moisture को adsorb करता है अब हम आपको बताएंगे operating procedure desiccator का अब हम इस chamber में desiccator मतलब की drying agent डालेंगे हमने यहाँ पे silica gel यूज किया है as a drying agent आप अगर silica gel के जगा में magnesium sulfate, phosphorus pentoxide को हमने desiccator में silica gel add कर दिया है, यह sila के दिर हमारे sample को moisture adsor होने से prevent करेगा अब हम इस spatula की मदद से silica gel को अच्छे से spread कर लेंगे spread करने के बाद हम rim में greasing करेंगे greasing के लिए हमने petroleum jelly लिया है petroleum jelly को हम बहुत ही small amount में लेने के बाद rim में अच्छी तरीके से सभी तरफ spread कर लेंगे greasing का main purpose होता है जो lead है और chamber के बीच में कोई space न रहे ताकि बाहर से कोई air and trap न हो और हमारा chamber air tight रहे petroleum jelly को desiccator rim पे अच्छी तरीके से सभी तरफ आपको spread करना है हमने petroleum jelly को सभी तरफ लगा लिया है green पे अब हम perforated disc को वापस desiccator के अंदर रख देंगे disc को desiccator के अंदर रखने के बाद अब हम sample को लेंगे और उस sample को perforated disc के उपर desiccator के अंदर रख देंगे sample को लगने के बाद अब हम desicator के lid को वापस से desicator पे लगाएंगे desicator के lid को हम slide करती हुए ही desicator पे लगाएंगे desicator के lid को अगर हम vertically remove करते हैं तो वो easily remove नहीं होगा इसी कारण से desicator के lid को हमेशा slide करती हुए ही remove करें और अगर desicator की lead को वापस से desicator पे लगाना है तो उसको slide करते हुए ही desicator पे लगाएं Thank you